Hello and welcome back आज के इस वीडियो में हम IIT-JAM से एक और क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं, ठीक है? क्वेश्चन है फ़ंक्शन ऑफ़ टू वेरिएबल्स का। हमने DERIVATIVE निकालना है फ़ंक्शन का with respect to t that is equation जो है पैरामीट्रिक फॉर्म में दे के रखी, ठीक है? हाँ, तो इसका DERIVATIVE आसान सा क्वेश्चन है। एट ज़ीरो हमने कैलकुलेट करना है। uh, मैं इसका सोल्यूशन लिख रहा हूँ। गिवन इज़ द फ़ंक्शन आपके पास जो फ़ंक्शन है that is f of x y that is e की power x sine of y. X और y देके रखें तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, x की जगह t क्यूब प्लस वन और y की जगह t power four plus t लिख दूँ। तो यहाँ पे आएगा e की power t cube plus one और साइन ऑफ़ t की पावर फोर प्लस t। अब इसको डिफरेंशिएट कर देंगे, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टी दोनों साइड से, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा आपका derivative of f with respect to t is equal to, यहाँ पे प्रोडक्ट ऑफ फंक्शंस है तो u v of rule use करोगे। So we will just differentiate firstly t cube plus e power t cube plus one, तो यहाँ पे आएगा साथ में थ्री टी स्क्वायर और साइन ऑफ टी की पावर फोर प्लस टी ऐसे ही, ठीक है, प्लस आएगा now e power t cube plus one ऐसे ही रहेगा। नो डिफरेंशिएशन ऑफ साइन, तो ये आएगी cosine of t power four plus t. अब internal differentiation of t power four plus t वो आएगी four t cube plus one, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, differentiation of function at t equal to zero. अब जब आप जीरो दोगे so it will become three times zero e power one sine of zero plus e power one, zero plus one is this, and then you have cosine of zero only, and then you have zero plus one. तो ये सारा जो है ना वो जीरो बनेगा, plus e cosine of zero one है और साथ में आपका वन एक और वन है, तो आंसर जो है ई है, ठीक है। लेकिन हमें बोल रहा है कि हमने आंसर इसका देना है but rounded after two decimal places. तो यहाँ पे हमने इसका वैल्यू पता होना चाहिए ई का, that is two point seven one eight two eight one eight two eight, ठीक है, ब्ला ब्ला ब्ला, ठीक है। तो हमने टू डेसिमल प्लेस तक बोलना है, that is we can write two point seven one is the correct ठीक है? आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है? वीडियो देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है? लाइक करें, कमेंट भी कर लें, ठीक है? और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, ठीक है? Thank you.